तो हलो एवरिवन, सुनी A7S3 का नए अपडेट वर्जन 3.0 आ गया है तो आज हम लोग बात करेंगे कि क्या-क्या नई चीज़े इसमें एड़ोन हुई है और क्या-क्या चीज़े और बेटर हो सकते थी तो जो पहला फीचर इसमें एड़ोन हुआ है वो है DCI 4K तो DCI 4K और normal 4K में difference यह होता है कि DCI 4K में आपको 17x9 ratio में shoot करने को मिल जाता है जनरली जो 16x9 ratio होता है तो आपको width में extra pixel कुछ मिल जाते हैं दूसरा अगर आप DCI 4K में shoot कर रहे हैं तो आप true 24 fps पे shoot करते हैं जनरली जो 24 fps इसमें आता है उसमें 23.096 और something अपन फ्रेम पे shoot करते हैं ना कि 24 fps पे तो अब आप चाहे तो true 24 fps पे shoot कर सकते हैं बट उसके लिए आपको DCI 4K पे shoot करना पड़ेगा तो जो second feature एड़ोन हुआ है वो है focus breathing compensation तो जनरली जब आप कोई prime lens यूज करते हैं तो corner पे हलका आपको zoom in out effect देखने को मिलता है जो की focus breathing होती है तो अब इस feature के through आप उसको हटा सकते हैं अगर आप ये feature own करेंगे तो breathing नहीं होगी बस issue ये है कि ये feature तभी काम करेगा जब आप Sony के native prime lens यूज करेंगे अगर आप third party lens यूज कर रहे हैं तो ये feature काम नहीं करेगा So the third and my favorite feature is new menu system तो मैं दो camera यूज करता हूँ एक है Sony ZV-E1 और दूसरा है Sony A7S3 बट इस्यू ये होता था कि जब मैं इन दोनों camera के बीच switch करता था तो थोड़ी दिक्कत होती थी क्योंकि दोनों का menu system अलग अलग था इस update में दोनों का menu system सेम हो गया है जो menu system नए Sony camera या ZV-E1 या FX3 में है वो सेम menu system आपको Sony A7S3 में देखने को मिल जाएगा साथ में आपको touch compatibility भी मिल जाती है जिससे touch screen से आप सारी चीजे चेंज कर सकते हैं आइसो शटर स्पीड या कुछ भी दूसरा आपको swipe left right या swipe bottom ये feature भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगी and the fourth feature is कि आप अब अपने Sony A7S3 को Sony की नई creator app के साथ connect कर सकते हैं तो इससे होगा या कि अभी creator app में connectivity भी आपको अच्छे मिल जाएगी दूसरा अगर आप चाहें तो उस app के तुरू अपने phone को monitor की तरह इस्तमाल कर सकते हैं अपने camera को use करने के लिए तो जो पांच्वा feature है वो यह है कि अब इसमें shutter wayne power off का option आ गया है तो अगर आप इसको own कर देंगे तो जब भी आप camera बंद करेंगे तो जैसे Sony A7M4 में camera बंद करने पर उसका shutter off हो जाता था वैसे इसी में भी जब आप camera बंद करेंगे तो इसका shutter off हो जाएगा और जब आप lens sense करते हैं तो इसमें dust आने के chances कम हो जाते हैं तो अब ही मैंने camera का option on करकर और आप देख सकते हैं कि इसका shutter down हो गया है तो direct sensor नहीं दिखेगा और dust आने के chances कम हो जाएगे तो feature के बारे में तो हमने बात कर ली अब हम लोग बात करेंगे कि आप अपने camera को घर पे update कैसे कर सकते हैं तो उसके लिए आपको simple कुछ process follow करने है सबसे पहले आपको description में जो link दी है उससे application को download कर लेना है second आपको check करना है कि आपका camera कौन से version पे है अगर आपका camera 2.11 version पे तो अपडेट करने के लिए जो पहली चीज का ध्यानक नहीं है वो यह है कि आपकी बैटरी एप्रोक्स 100% चार्ज होनी चीए दूसरा आपके camera में कोई भी memory card नहीं होना चीए थर्ड चीज आपको इसके अंदर USB के थूरू mass storage access करने का option own कर देना है then आपको PC के अंदर अप 2.15 अपडेट पे देन सेम प्रोसेस फोलो करके आपको अपडेट करने 2.15 से वर्जं 3 पे और आपको यह सारे फीचर देखने को मिल जाएंगे तो परसो ही यह अपडेट रिलीज वा था और काल मैंने अपना camera बेट कर दिया था तो सुचा आपको भी बता दू और अगर को अपाल कर दो स्क पाल कर दो पहते हैं था तो सुचा आपको यह अपको यह अपड़ने को भी जाएंगे मिल जाएंगे तो सुचा आपको यह निए जा रिलीजस कर दो सुचा ए।